समाजवादी पार्टी के नेता Ravidas Mehrotra जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। सर, आज गाना जो है वो जनता पुकारती है अखिलेश आइए, ये गाने को जो है वो परिवर्तित करते भारतीय जनता पार्टी ने ट्वीट किया। उसमें ये है कि गुंडे पुकारते हैं अखिलेश आइए और यूपी में फिर दंगों में आप इसको झुलसाइए और टोटी चुराइए, पता नहीं क्या क्या तमाम आपत्तिजनक चीज़ें जो है उस गाने में डाली गई हैं।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार जनता के मुख्य मुद्दों से जनता का ध्यान बांटना चाहती है। आज लोग महंगाई से, बेरोजगारी से, भुखमरी से परेशान हैं, विकास काम ठप है और ऐसी हालात में भारतीय जनता पार्टी अनर्गल बातें करने का काम कर रही है, दहशत का माहौल पैदा करने का काम कर रही है। आज सारे गुंडे भारतीय जनता पार्टी में हैं और हमारी चुनौती है प्रदेश के मुख्यमंत्री को कि UTTAR PRADESH में जो टॉप 20 अपराधी हैं उनका नाम बता दीजिए। उस 20 अपराधी में 17 अपराधी भारतीय जनता पार्टी के और एक जात के हैं, जिनके ऊपर 50 से अधिक मुकदमे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी जो उस पर आरोप लग रहा है, उस आरोप को छिपाने के लिए दूसरों पर अनर्गल आरोप लगाने का काम कर रही है। जनता परिवर्तन और बदलाव का मन बना चुकी है। 2024 में केंद्र में गैर भाजपाई सरकार बनेगी और AkhileshYadav जी देश के अगले नए प्रधानमंत्री होंगे।
ये बताइए कि इस तरह का जो गाना आया है उसको लेकर समाजवादी पार्टी के तमाम नेताओं ने ट्वीट किया और ये कहा कि डीजीपी को एक्शन लेना, आप सहमत हैं इससे?
निश्चित रूप से जो डीजीपी हैं उनको कार्रवाई करनी चाहिए। इस तरीके से हमारे गाने को जो जनता ने गाना कहा है उसके ऊपर अनर्गल बातें करने का काम कर रहे हैं। ये घोर निंदनीय है, घोर शर्मनाक है और जनता में इसके खिलाफ आक्रोश लगातार बढ़ रहा है।
एक सवाल ये था, आज नीतीश कुमार AkhileshYadav से मिलने के लिए आ रहे हैं, उसके बाद वो बंगाल जाएंगे, ममता बनर्जी से मुलाकात करेंगे, तो ये मुलाकात को किस तरह से देखा जाए? लोगों के मन में तरह तरह के सवाल हैं।
ये गैर भाजपाई सरकार बनाने का प्रयास है। 2024 में केंद्र में गैर भाजपाई सरकार बने, इसके लिए जो है सभी गैर भाजपाई पार्टियों को एक मंच पर लाने का काम हो रहा है और 2024 में निश्चित हो गया है कि केंद्र में गैर भाजपाई सरकार बनेगी और समाजवादी पार्टी उसमें सबसे बड़ी पार्टी के रूप में होगी।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना Ravidas Mehrotra जी को, उन्होंने तमाम बातें कही और गाने को लेकर जो है वो आपत्ति जताई और साफ तौर पर यही कहा कि जो बड़े बड़े माफिया हैं वो भारतीय जनता पार्टी में हैं, उनके ऊपर सरकार को कार्रवाई करनी चाहिए और जिन लोगों ने इस गाने को ट्वीट किया है वो आपत्तिजनक है, पुलिस उन पर भी कार्रवाई करे।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार जनता के मुख्य मुद्दों से जनता का ध्यान बांटना चाहती है।
कैमरामैन आशुतोष के साथ सीमा नकवी, Bharat समाचार, लखनऊ।
आज।